हालो एप्रिवान वेलकम टू माई चैनल मैं हूं दीपती और आपका में चैनल पर बहुत-बहुत स्वागत है आज मैं आप लेकर आई हूं रेसिपी मठरी के तो चलिए स्टार्ट करते हैं नमक पारा घस्ता और यह नमगीन पपड़ी बहुत ही टीशी रखती है खासका चा करते हैं सबसे पहत हो अगर अवी तक आपने मेरी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो रेड बटन दबाके सबसे पहर सब्सक्राइब कर लेचे और बैल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी नभूलें वाले लिटस वीडियो नोटिफिकेशन टोटली फ्री सबसे पह किमारे मठ्री हैं खसता है बहुत ही खसता बनती है कुरकुरी बनती है किस बनती है अब हम डाल देंगे समें कलॉजी कलॉजी मतलब अनियन सीर्स प्याज के बीज है और इसमें हम डाल देंगे 1 4 cup रिफाइंड ओयल आप यहां घी का यूज़ भी कर सकते हैं रिफाइंड हमने इसलिए ही डाला है जिसे की जो हमारे नमक पा रहे हैं हमारी मठ्री हैं बहुत ही खस्ता बनेंगी कुरकुरी बनेंगी अब इसमें हम डाल देंगे हाफ स्पून सॉल्ट सॉल्ट अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग आप यूज कर सकते हैं अब पहले हम वाइल और वाइल में तलेंगे फ्रया करेंगे तो यह बहुत क्रिस्पी बनेंगी बहुत कुरकुरी बनेंगे और नों तक आप बघ् on के कुरकुरी बनेंगे और आप कॉस्क चाय के साथ खाय खाइन वह बहुता ज़वाब ग्यौत पसंद रहा baseline आप और एक कुरकुर के लिए हैं आप देख सकते हैं इसका एक बंग के रिडि हो गया है दो आप देख सकते हैं इसका एक मुठी बन रही है या इसी कि आपना जो मुयन लगाया है वह पुखल परफेक्ट मुयने अब उसमें धीदि धंडा पाई डाल कर गुद कर लेंगे इसका सेमी शॉफ्ट मतलग ज्यादा कड़क भी नहीं और ज्यादा सॉफट भी नहीं संधानों जैसे हैं पूरी का बनाते हैं फूरी का अटा लगाते हैं वैसे हैं यह मैं इसका डुब नर्डी करना है फिर इसको हमें तोशावाल कर छोड़ देना है 15-20 म के लिए जिससे कि यह अच्छी से फूल जाएगा फिर हम अपने आगे की प्रोसेस करेंगे अब हमने इसको बेल लिया है आप इस थिकनिस में आप बेले ना जदा पतला ना जदा मोटा और फिर हम इसको नाइफ की हैप सी काट लेंगे पतला पतला लंबा लंबा पहले हम बना लें निशान बना लें कि आपको किस साइज में काटना है जिससे कि हमारे जो सारे स्ट्रिप्स हैं सारे साइज है वे को सेम कटेंगी और फिर हम आप मतलब जो भी आप चाहें जैसा भी रेक्टेंगल हो चाहें स्क्वैर हो और चाहें वो डायमंड शेप हो जो भी जिससे कि जितने भी हमारे पीसिस हैं वो बिल्कुल सुन्दा साफ दिखेंगे और आप इसको बिल्कुल अच्छे से किसी पेपर पर या फिर प्लेट में निकाल कर रख लें और बाकी के जो दो है उससे आप पड़ी या खस्ता या कुछ भी अपने शेप मन चाहें काट कर ए कर सकते हैं एक बार जरूर बना कर देखें और अपना एक्सपीरियंस में इसा जरू शेयर करें सबसे में जरूरी चीज होती है इसका डू बनाना और आपका डू परफेक्ट बना है तो आपके जो खस्ता है बहुत ही कृस्पी और कुर्कुरी बनेंगे तो आप लोग भी ट्राइ करें यहां दौनों तीनों तरीके से हमने बना कर रेटी कर लिये हैं अब हमारा तेल को गरम करने रख देंगे कैस पर अब अपना ओयल गरम करेंगे बहुत ही अच्छे से और जैसे ही हमारा बहुत चितर कैसे गर्म हो जाएगा उसको आप बिलकुल लो फ्लेम पकर और इसको आप आराम से धीमी धीमी आज पर फ्राइ करें और इसकी चिंता बिलकुल भी ना करें कि एक दूसरे से लिपट गई है चिपक गई है यह जब तेल में फ्राइ करेंगे हम यह अपने आप ही अलग-अलग हो जाएगी बहुत ही आसानी से और अब जैसे ही हमारे महिनत नहीं लगती है बस आप इसको एक बात का ध्यान रखें कि बहुती लो टेंपरेशर पर लो मीडियम फ्लेम पर आप इसको पकाए चलाते रहें बहुती आसानी से यह फ्राइ हो जाती है और जैसे यह थोड़ी सी गोल्डन ब्राउन हो आप इसको निकालने टिशू प करें कोई भी तेवार हो कोई भी पार्टी फंक्शन हो आपके हां तो इसको बना कर जो रेडी करें बच्चों की तो बहुत ही फेवरेट होते हैं अब इसको हम निकाल लेंगे अच्छे से हमारे यह कुर्कुरी मठ्री बनकर रेडी हो गई है नमक पारे बिलकुल बनकर मठ्री अब इसके बाद हमारे जो और भी हमने शेप में काटे थे मठ्री वह भी फ्राइब कर लेंगे अच्छे से बिलकुल लो फ्लेम पर आप लोगी जब ट्राइब करें विथ माई रेसेपी अगर आज का यह वीडियो आपको थोड़ा सा भी पसंद आए तो प्लीज ल तुरंत आजाएंगी अब हमारे और भी जो शेप हमने ट्राइंगल शेप के यह मठ्री बनाई थी वह भी फ्राइब कर लेंगे वहती खस्ता बनती है यह वाली मठ्री भी और फिर जो हमारी खस्ता पूरी वाली है वह भी हम फ्राइब कर लेंगे जा टाइम नहीं लगता ह इनको पस थोड़ा सा आपको टेंपरेचर का ध्यान रखना है वाइल बहुत जाता गरम नहीं होना चाहिए अब आप देख सकते हैं यह तैरने लगी है उपर यानि कि हमारी बहुत है चीदेगे से फ्राय हो रहे हैं मट्री बस दो मेटर और लगेंगे इसको फ्राय करने में पर इसको भी निकाल लेंगे टिशू पीपर पर एक बात का और ध्यान रखें कोई भी चीज अब जब तलें कोई भी चीज फ्राय करें उसको निच्जश को निकालें क्योंकि जो सकी इंक है वह केमिकल्स वाली होती है और वह हमारे हैल्थ के लिए अच्छी नहीं होती है पूरी पर पर आप उसको निकालें जितना भी एकसेस ओए ले वो इसमें निकल जाएगा अब हम अपनी मठ्री को भी निकाल लेंगे और जो हमारे पूरी हैं उनको भी हम ऐसे ही फ्राइगे अगर आप पूरी इसको भी भूती खस्ता फ्राइग करना चाहते तो आप फोक की ह चीज है उनको भी हम डलेंगे ऊचल्दी से उनको भी फ्राइग कर लेते हैं अब हमारी जो पूरीया है उनको हम ने डाल दिया है और मुझा थोड़ी से यह सौफ्ट पुसंदे इसलिए मैंने इसमें नाइफ से याँ फोक से छेद नहीं किया है आप इसमें नाइफ से छे तो आप लोग भी जव ट्राइए करें विथ माय मेथड अगर आज का ये वीडियो ये रेसिपी एक हस्ते की कुरकुरी नमकीन परें आपको पसंद आया हो तो प्लीज लाइक जरूर कीजिए शेर कीजियो सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें थैंक्स वर वाचिं करें देग्स वर अजया हो